Hello guys, welcome to the second tutorial of e-commerce website. So आज हम इस ट्यूटोरियल में आप लोग को बताएंगे कि आ, हमने इस प्रोजेक्ट में कौन-कौन से Tools and technologies को यूज़ करना है। हम eCommerce साइट बना रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि हम Tools and technologies को यूज़ करेंगे। तो हम कौन-कौन सी Tools and technologies को यूज़ करेंगे उस पर डिटेल तफसीलन बात होगी इस ट्यूटोरियल में। जी तो सबसे पहले टेक प्रोमैक्स को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चूँकि वेब डिज़ाइनिंग है इसमें और वेब डेवलपमेंट है, तो वेब डिज़ाइनिंग के लिए हम इसमें अलग टूल्स यूज़ करेंगे और वेब डेवलपमेंट के लिए हम अलग टूल्स को यूज़ करेंगे। तो वेब डिज़ाइनिंग के लिए जो हम टूल्स को यूज़ करेंगे उसमें है HTML। HTML एक हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज है जो कि हम वेब डिज़ाइनिंग में यूज़ करते हैं। हम स्ट्रक्चर बनाते हैं वेबसाइट का, तो उसके लिए हम HTML को यूज़ करते हैं। उसके बाद है CSS। CSS cascade styling sheet है जो कि हम स्टाइल्स के लिए बनाते हैं कि HTML में जो हमने टैग्स बनाए हैं, जो स्ट्रक्चर बनाया है, उसके थोड़ा सा स्टाइल देने के लिए हम CSS को यूज़ करते हैं। उसके बाद JAVASCRIPT को यूज़ करते हैं कि अपने जो हमारे पेजेस हैं उसको थोड़ा सा डायनामिक बना सकें, उसको थोड़ा सा फास्ट लोड कर सकें, उसके लिए हम JAVASCRIPT को यूज़ करते हैं। अब BOOTSTRAP को हम यूज़ करेंगे डिज़ाइन पर्पज़ के लिए <clears throat> कि हम फास्ट डिज़ाइनिंग कर सकें, तेज़ी से हम अपने स्ट्रक्चर जो है वेबसाइट को बिल्ड कर सकें, उसके लिए हम BOOTSTRAP को यूज़ करेंगे। इसके बाद jQuery, तो jQuery भी जो है वो JAVASCRIPT की लाइब्रेरी है, वो भी हम फास्ट लोडिंग के लिए इसको यूज़ करेंगे या इमेजेस के मूवमेंट के लिए या जितना हम डायनामिक काम करना चाहें उसके लिए हम jQuery को यूज़ करेंगे। डेवलपमेंट जो बैकएंड है उसके लिए भी हम Tools and technologies को यूज़ करेंगे कि हम कौन से टेक्नोलॉजीज़ में बैकएंड इसकी कोडिंग कर रहे हैं। तो मैंने बताया था कि हम PHP में कोडिंग कर रहे हैं, तो जो हमारे पास बैकएंड लैंग्वेज है वो PHP है। PHP में हम सारा काम करेंगे। PHP हमारे पास प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, तो इसमें हम जितने हमारी प्रोग्रामिंग होगी, जितना हमारा बैकएंड का काम होगा वो सारा PHP में होगा, तो हम PHP में काम करेंगे। अगर आप लोगों ने पहले PHP नहीं पढ़ी तो आप जाके मेरा जो PHP basic code है, जो PHP basic tutorials हैं वो मैं बना रहा हूँ अभी, तो वो आप पहले देख लें ताकि आपको PHP जो बेसिक्स हैं वो क्लियर हो जाएं। उसके बाद फिर आप लोग PHP इस कोड में आइएगा, क्योंकि इस ट्यूटोरियल्स में आइएगा, क्योंकि यहाँ पे हम एडवांस काम करेंगे। यहाँ पे मैं आप लोगों को बेसिक्स के बारे में नहीं बताऊंगा, यहाँ पे हम डायरेक्टली eCommerce साइट डेवलप करेंगे, तो आपको पहले जो बेसिक्स हैं उसका पता होना चाहिए। तो आप लोग PHP basics पहले पढ़ के आइए।
अच्छा, हम XAMPP सर्वर यूज़ करेंगे जो कि सर्वर है, चूँकि PHP server side language है, तो इसको चलाने के लिए, इसको रन करने के लिए हमारे पास सर्वर का होना बहुत ज़रूरी है। तो हम PHP को चलाने के लिए XAMPP सर्वर यूज़ करेंगे। जो हमारे पास एक सर्वर है, इसको यूज़ करने के बाद PHP रन होती है, ठीक है। तो इस पर हम PHP को चलाएंगे। वो किस तरह चलाएंगे वो सारा मैकेनिज़्म मैं आप लोगों को बता दूंगा। टूल्स में हम यूज़ करेंगे Sublime text editor, Photoshop and browser. तो सबलाइम टेक्स्ट एडिटर जो है उसमें हम कोडिंग करेंगे, जितना हमारे पास एडिटिंग का काम होगा, जितना कोडिंग का काम होगा, वो फ्रंट एंड पे हो या बैक एंड पे हो, वेब डिज़ाइनिंग का हो, वेब डेवलपमेंट का हो, वो सारा हम सबलाइम टेक्स्ट एडिटर में करेंगे। फ़ोटोशॉप में हम अगर फॉर एग्ज़ाम्पल हमें कुछ इमेजेस चाहिए या हमें लोगो चाहिए या कुछ इस तरह की थोड़ी जो चीज़ें हैं वो चाहिए, तो वो हम बेसिक फ़ोटोशॉप एडिटिंग अगर आपको आती है तो वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। यहाँ पे आप लोग को इतना एडवांस फ़ोटोशॉप एडिटिंग नहीं चाहिए, यहाँ पे आपको सिंपल फ़ोटोशॉप एडिटिंग चाहिए, अगर वो आपको आती है तो ठीक है, आप लोग इस कोर्स में आप काम चला सकते हैं, क्योंकि हमें सिंपल सी चीज़ें चाहिए होती हैं फ़ोटोशॉप पे। ब्राउज़र, चूँकि हम वेबसाइट्स जो होती हैं, जो वेब टूल्स होते हैं, जो वेब डेवलपमेंट के जितने वेब में हम करते हैं वो सब हम ब्राउज़र पे रन करते हैं, तो हम अपनी eCommerce साइट को ब्राउज़र पे रन करेंगे, इसीलिए हमें ये टूल्स चाहिए, ठीक है। <clears throat> अच्छा, यहाँ तक तक वीडियो आ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। इस वीडियो को समराइज़ करते हैं तो इस वीडियो में मैंने आप लोगों को बता दिया कि हम Tools and technologies को यूज़ करेंगे। तो अगर आप लोगों का web development and web designing basics का आपको पता हो तो हम वेब डिज़ाइनिंग के लिए HTML को यूज़ करते हैं, CSS को यूज़ करते हैं, BOOTSTRAP, JavaScript and jQuery को यूज़ करते हैं। अगर आप लोगों को पता हो कि हम बेसिक्स में क्या क्या यूज़ करते हैं तो आप लोग इस कोर्स में ये सारा कुछ आप मतलब चला सकते हैं। इसके बाद हम बैकएंड पे काम करेंगे, तो बैकएंड पे हम PHP को यूज़ करेंगे, जो कि PHP बैकएंड लैंग्वेज है, जिसको हम सर्वर साइड लैंग्वेज भी बोलते हैं। तो हम PHP पे काम करेंगे और हमारे पास इसको चलाने के लिए एक सर्वर चाहिए होता है, तो हम हम XAMPP सर्वर को यूज़ करेंगे। XAMPP हमारे पास एक सर्वर है, उसको इंस्टॉल करना मैं आप लोगों को सिखाऊंगा कि आप लोग XAMPP सर्वर को किस तरह इंस्टॉल कर सकते हैं। तो हम XAMPP सर्वर को यूज़ करेंगे और हम सबलाइम टेक्स्ट एडिटर को as a text editor use करेंगे कि हम उस पर टेक्स्ट एडिटिंग करेंगे कि हम जितना हमारे कोडिंग का काम है वो सब हम सबलाइम टेक्स्ट एडिटर में करेंगे। एक बहुत अच्छा एडिटर है, बहुत ज़बरदस्त एडिटर है, वो आप लोग देख लेंगे कि उसमें किस तरह काम होता है। और हम फ़ोटोशॉप को as a photo editing use करेंगे कि अगर हमें लोगो चाहिए या हमें थोड़े से फ़ोटोज़ चाहिए तो उसको हम as a Photoshop as a photo editor use करेंगे और हम जैम को सर्वर यूज़ करेंगे। हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं अगले ट्यूटोरियल में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।